Welcome to Easy Learn Urdu Medium. आज की इस वीडियो में हम सेवेंथ क्लास यानी हफ्तुम जमात यानी सातवीं जमात का Urdu Bridge Course का डे ट्वेंटी यानी बीसवां दिन देखने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बीसवां दिन सलाहियत तसव्वुरात है, समझना, बोलना और लिखना। आओ मालूम करें। उस्ताद सरपरस्त की मदद से इक़्तिबास समझना और उस पर मुनहसिर पूछे गए सवालात के जवाबात बोलना और लिखना। पहले इक़्तिबास बग़ौर पढ़ें, फिर सवाल पढ़ें, उस पर बग़ौर करें और अपने अल्फाज में इन सवालों के जवाब लिखिए। आओ अहलियत पैदा करें। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु रज़ी अल्लाह अन्हु मुसलमानों के दूसरे खलीफ़ा थे। उनके वालिद उनके वालिद का नाम ख़त्ताब था। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु पाँच सौ पाँच सौ तिरासी में मक्के में पैदा हुए। उन्होंने पहल पहलवानी और शहसवारी के फ़नून में महारत हासिल की और पढ़ना लिखना भी सीखा। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु तिजारत करते थे। तिजारत के सिलसिले में उन्होंने दूर दराज के सफ़र किए और दौलत कमाने का दौलत कमाने का अलावा इल्मन इल्मन और तजुर्बा भी हासिल किया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का शुमार अरब के सर अरब के सरदारों में होता था। शुरू में अरब के सरदारों की तरह उन्होंने भी इस्लाम की दावत को कबूल नहीं की नहीं किया, बल्कि शदीद मुखालिफत की, लेकिन अल्लाह ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को फेर दिया। चुनांचा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत हाज़िर होकर इस्लाम कबूल कर लिया। जब दुश्मनों का जुल्म सितम हद से बढ़ गया तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत का हुक्म दिया। हज़रत हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने एलानिया मक्के से मदीना हिजरत की। तो चलिए अब हम इक़्तिबास तो पढ़ चुके हैं, अब हम उस इक़्तिबास में से मश्क करते हैं। आओ मश्क करें, जिसमें पहला सवाल है हज़रत मोहम्मद हज़रत उमर के वालिद का नाम क्या था? तो इसका जवाब है हज़रत उमर के वालिद का नाम ख़त्ताब था। दूसरा सवाल है हज़रत उमर ने किन फ़नून में महारत हासिल की? जवाब हज़रत उमर ने पहलवानी और शहसवारी में महारत हासिल की। तीसरा सवाल है हज़रत उमर ने किस तरह तिजारत की? जवाब हज़रत उमर ने तिजारत के सिलसिले में बहुत से दूर दराज सफ़र किए और दौलत कमाने के अलावा इल्म और तजुर्बा भी हासिल किया।
तो आओ मश्क करें तो हो चुका है और आओ तखीलाती बने चैलेंज तो करना ही नहीं है हमें, वो तो है ही नहीं। और तो आपको आज का वीडियो अगर अच्छा लगा होगा, I hope कि आपको अच्छा लगा होगा आज का वीडियो। अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को जाकर जल्दी से लाइक कीजिए और जिन जिन बच्चों को इस सवाल और जवाब की वीडियो की ज़रूरत है उन्हें शेयर कीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को हिट कीजिए।